हम Class 10 Maths के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का सॉल्यूशन कर रहे हैं। RBSE 2014 का ये आपका क्वेश्चन है, ये आपका आया हुआ है एक्सरसाइज 5.3 में से, ठीक है। जहाँ पर आपको ये इस टाइप के जो क्वेश्चन दे रखे हैं उनमें से ये आपका एक क्वेश्चन है। इसमें देखिए आपको क्या दे रखा है, ये आपका 3 नंबर में आया हुआ है, ठीक है। इसमें दे रखा है A.P के प्रथम 12 पदों का योग दे रखा है, तो यहाँ लिखना है दिया है A.P के पदों को योग को हम किससे लिखते हैं, एस एन से लिखते हैं। तो यहाँ पे 12 पदों का योग कितना दे रखा है, 468 दे रखा है, और सार्वंतर 6 दे रखा है। और आपको पूछा क्या है, इसका 10वां पद पूछा है। ओके, आसान क्वेश्चन है। तो यहाँ पे हम जानते हैं चूँकि एस एन बराबर आपका N by two, two A plus N minus one D होता है। यहाँ से आपके पास क्या आ जाएगा, ए का वैल्यू आ जाएगा, और फिर यहाँ पे आपको ए एन का फॉर्मूला लगाना है। क्या होता है, A plus N minus one D होता है। ओके, क्वेश्चन आपका सोल्व हो गया एक मिनट में। अब तो बस कैलकुलेशन करना है। तो यहाँ पे एस बारह बराबर क्या आ गया, बारह by two, two multiply A, N के जगह बारह, डी के जगह आपका सिक्स। अब एस बारह आपको कितना दे रखा है दोस्तों, चार सौ अड़सठ दे रखा है। ये आपका कितना सिक्स टाइम कैंसिल आउट हो गया। सिक्स देखो यहाँ पे इस पूरे के किस में है, मल्टीप्लाई में है, तो ये इस तरफ किस में आ जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा, यानी टू ए, ये कितना हो गया, इलेवन मल्टीप्लाई सिक्स हो गया। इसमें सिक्स का डिवाइड करेंगे तो आपके पास कितना आएगा, देखो कितना सेवेंटी एट आ गया, यानी आपका टू ए बराबर, देखो इनका मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटी सिक्स आएगा, इस तरफ प्लस का है तो दूसरी ओर आकर माइनस का हो जाएगा। तो यहाँ पे आपके पास टू आ गया, यहाँ पे वन आ गया, यानी ए बराबर दोस्तों कितना आ गया आपका ट्वेल्व बाई टू, यानी सिक्स आ गया। ओके, तो अब आपका क्या आ जाएगा, यहाँ नीचे लिखना होता है, यहाँ लिख रहा हूँ, देखिए ऊपर जगह पड़ी है, ए टेन बराबर ए प्लस यहाँ एन के जगह टेन रखा तो ten minus one nine D आ गया। ए की जगह आपका कितना निकल कर आया, सिक्स निकल कर आया है, डी की जगह आपको सिक्स गिवन है, तो ये कितना हो गया दोस्तों आपका फिफ्टी फोर प्लस सिक्स कितना सिक्सटी हो गया। ओके, तो इस प्रकार से आसान सा आपका क्वेश्चन है जो कि हमने सोल्व कर लिया। आपने इस वीडियो को देखा उसके लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद, आभार। अन्य वीडियो की लिंक नीचे पड़ी है, उन्हें जाकर देखिए।